स्वागत है आप सभी का quick hindi पर, मैं हूं abhinav singh. दोस्तों ये ट्रिपल सी एग्ज़ाम जो फरवरी में होने वाला है उसके लिए पांचवा पार्ट है। तो बाकी के चार जो लोग नहीं देखो जरूर देख लेना, उसका एक एक क्वेश्चन आपको एक एक वीडियो मिस नहीं करना है, सब देखते चलो। आगे मैं और लाते रहूँगा, आपको पूरा हेल्प मिल जाएगा। जो लोग पूछते हो पास हो जाएंगे नहीं हो जाएंगे, हंड्रेड परसेंट पास हो जाओगे, सौ परसेंट गारंटी बता रहा हूँ। बस जो पढ़ेगा उसके लिए बता रहा हूँ मैं, जो नहीं पढ़ेगा उसकी कोई गारंटी नहीं, लेकिन जो पढ़ रहा है, जो ध्यान से समझ के अच्छे से पढ़ेगा, जो वीडियोस को देख रहा है, जैसे पहले की वीडियो जो मास्टर क्लास जो देख रहा है अभी, और भी मास्टर क्लास मैं फ्यूचर में लाऊंगा। मास्टर क्लास आपको देखना है और ये सब भी देखना है। मैं वही क्वेश्चन बताता हूँ जो पूछे गए क्वेश्चंस होते हैं, और ट्रिपल सी में क्वेश्चन बहुत रिपीट होते हैं, इतना जान के चलना है आपको, बहुत हेल्प मिलने वाला है बस। और आठ बजे सब लोग, ज़्यादा से ज़्यादा लोग कोशिश किया कि आ जाया करो, ठीक है। आठ बजे टेस्ट चलता है, ठीक है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, एस टी टी पी एस की पोर्ट संख्या क्या होती है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पोर्ट संख्या वाला एक वीडियो स्पेशली मैंने बनाया है, वैसे जो ट्रिपल सी फुल कोर्स है उसमें पोर्ट संख्या वाला बताया हूँ मैं। ट्रिपल सी फुल कोर्स में जाओगे ना, जितने टॉपिक में बताऊँ सारे ट्रिपल सी में पूछे जाते हैं, वो सिलेबस पे ही है, तो उसको देखोगे कि टॉपिक आपको बहुत हेल्प मिलेगा। वैसे S T T P S hyper text transfer protocol, S से सिक्योर, जो एस से लग जाता है सिक्योर वाला, उसका होता है ये। तो इसका जो पोर्ट संख्या होगा फोर फोर थ्री होगा। A S T T P S की बात कर, अगर सिर्फ एस टी टी पी पूछे तो अस्सी होता है उसका, एटी। और ये एस एम टी पी का है पच्चीस, एक सौ दस होता है उसका पी ओ पी थ्री का, और एक सौ तिरालीस जो फोर, वन फोर थ्री होता है ये होता है I M A P का। तो सब आपको पता होना चाहिए, उसमें सब बता भी दिया हूँ मैं वैसे, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है सारा, ठीक है। अब नेक्स्ट, संदेश को इनकोड करने की उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं जिससे केवल रजिस्टर्ड उपयोगकर्ता ही संदेश को पढ़ सकता है? ये पढ़ सकता है, समझ लो लिखा हुआ है, तो क्या हो सकता है ये? Decryption, encryption, privacy, message secrecy, उसको क्या बोलते हैं? ध्यान से सब समझोगे पढ़ोगे, कुछ है नहीं इसमें, इतना नॉलेज भी आपको होना चाहिए। मतलब जो नॉलेज के लिए पढ़ता है ना उसको, वो तो एकदम ईजिली पास कर ले जाता है एग्जाम, कोई सा भी एग्जाम हो तो उसको दिक्कत भी नहीं होगी। जो सिर्फ रटेगा ना, रटने पे क्या होता है, सेम क्वेश्चन ज़रूरी ही नहीं कि वहाँ पे आएगा, थोड़ा बदल देंगे क्वेश्चन तो क्या करोगे आप, तो आप समझे रहोगे तो कर लोगे। अब ये इनकोड बोल रहा है, तो इनकोड मतलब सीधा सा इंक्रिप्शन। इंक्रिप्शन इनकोड होता क्या है, मतलब है कि वही पढ़ेगा जिसके पास, मतलब जिसका रजिस्टर्ड जो है, जैसे कहीं मेल भेजे आप तो उसी के पास जाएगा मेल जिस जो उसका है, जिसके पास भेजोगे आप वही देख सकता है सिर्फ, बाकी कोई उसको क्यों नहीं देख सकता, क्योंकि वो इनकोड हो जाता है, इनक्रिप्ट हो जाता है, मतलब एक अलग कोड में बदल देता है। क्योंकि देखो यार, हम लोग जब कोई संदेश भेजते हैं तो उसे कहाँ कहाँ पे जाता होगा, वो बहुत सारे सर्वर से होके तब जाके उसके पास पहुँचता होगा। कोई भी उसको हैक करके पढ़ सकता है, लेकिन इतना आसान क्यों नहीं होता, क्योंकि वो इनक्रिप्ट होता है। इनक्रिप्ट मतलब एक अलग कोड में बदल दिया जाता है, जिसको इनकोड भी देखो लिखा हुआ है यहाँ पे। तो इस तरह से होता है। अब नेक्स्ट, इंटरनेट से जुड़े प्रत्येक कंप्यूटर में क्या होना ज़रूरी है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो वीडियो को सब लोग लाइक कर देना, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किया करो सब लोग। और आप लोग टेंशन नहीं मत लिया करो, जैसे कुछ लोग डिसलाइक करते हैं तो कमेंट में आप लोग भी बोलते हो, तो आप लोग टेंशन नहीं। डिसलाइक का मतलब क्या होता है मालूम है? कुछ लोग वैसे पढ़ते नहीं, बस डिसलाइक ही करते हैं, मैं जानता हूँ, तो उनका वो अलग प्रॉब्लम है। तो अगर आपकी लाइफ में डिसलाइक होने लगे या आलोचना होने लगे, कुछ ऐसी चीज़ होने लगे, समझ लो आप सक्सेस मिल रही है आपको, सफलता के उस राह पे जब पहुँचोगे तो ऐसा होता है, तो रूल है, तो उसका टेंशन नहीं, खुशी की बात होती है वो, आप लोग भी जान लो। तो इसका आंसर क्या होगा? विशिष्ट आईपी एड्रेस, मतलब सबका एक आईपी एड्रेस होता है, बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। ये क्वेश्चन मतलब अलग भाषा में जैसे भी पूछे, हर कंप्यूटर का एक आईपी एड्रेस होना ज़रूरी है, वो भी अलग अलग, ध्यान देना। अब नेक्स्ट, ये जो लिखा हुआ है two one nine one six two two three five seven किसका उदाहरण है, ये बताना है आपको। बहुत सिंपल सी बात है, ये सब तो कर लोगे। इसका ये आईपी एड्रेस का उदाहरण है। तो आईपी एड्रेस देखो ऐसे लिखा जाता है, तो जो थर्टी टू बिट वाला होता है ना, वो चार पार्ट में होता है ऐसे, चार पार्ट देखो लिखा, एक दो तीन चार पार्ट में है ना, तो चार पार्ट में होता है थर्टी टू बिट वाला जो एड्रेस होता है। अब नेक्स्ट, नेटवर्क से जुड़े प्रत्येक कंप्यूटर के मदरबोर्ड पर एक विशेष सर्किट कार्ड होता है जिसे एनआईसी कहते हैं। उस क्या ये सही बात है? जैसे पिछला क्वेश्चन था आईपी एड्रेस वाला, दिखाऊं आपको, जैसे ये वाला, ये वाला है ना, तो इसमें देखो तीन तीन मैक्सिमम हो सकता है एक पार्ट में। जैसे चार पार्ट मैंने बताया आपको, तीन तीन, इसमें दो दो लिखा हुआ है, तीन इसमें भी हो सकता है, मैक्सिमम तीन तीन चारों में, तो तीन चौके बारह, तो मैक्सिमम बारह करेक्टर का होता है आईपी एड्रेस जो थर्टी टू बिट वाला होता है, उसकी बात मैं कर रहा हूँ वैसे। तो यही पूछते भी हैं ज़्यादातर, यही ज़्यादा यूज भी होता है वैसे। तो एन आई सी मतलब होता है नेटवर्क इंटरफेस कार्ड, बिल्कुल सही बात है, ये ट्रू हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट, कीबोर्ड में कितने बटन होते हैं? तो कीबोर्ड में क्या होता था, कई प्रकार के कीबोर्ड भी होते हैं, ये भी आपको मालूम होना चाहिए। कई प्रकार के कीबोर्ड होते हैं तो सब में अलग-अलग बटन होते हैं। किसी में एक सौ दो होता है, किसी में एक सौ चार होता है, किसी में देखो चौरासी भी होता है, ऐसा करके अलग-अलग। तो इसमें एक ही ऑप्शन है जो सही है, वो एक सौ एक, एक सौ एक भी होता है। एक ही ऑप्शन आपका सही मिलेगा अगर क्वेश्चन पूछेंगे तो। एक मैंने बोला एक सौ दो भी होता है, एक सौ चार भी होता है, एक सौ एक भी होता है, तो सब आपको ध्यान से समझना है। अब नेक्स्ट, लघु खाते में स्वीकार की गई अधिकतम राशि। लघु खाता मतलब जो छोटा खाता होता है, जैसे जो जनधन वाला होता है वो छोटे माना जाता है, लघु खाता वही होता है एक तरह से, जो जनधन योजना के तहत खोले गए थे खाते, फ्री में खुल जाते थे जीरो बैलेंस पे, है ना, तो लघु हो गया। तो उसमें मैक्सिमम हम कितना स्वीकार मतलब कितना जमा कर सकते हैं मैक्सिमम, तो फिफ्टी थाउजेंड बस, उसका एक लिमिट बना दी है, फिफ्टी थाउजेंड मैक्सिमम स्वीकार की जा सकती है, बाकी नहीं, ध्यान रखना। अब नेक्स्ट, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा बनाई गई अधिकतम राशि की नोट। जो भारतीय रिजर्व बैंक है वो अपने इतिहास में सबसे बड़ी नोट कौन सी जिसने बनाया था? हज़ार का, दो हज़ार का, दस हज़ार का, पाँच सौ का?
तो इसका आंसर हो जाएगा दस हज़ार नोट। तो दोस्तों अपने यहाँ दस हज़ार की नोट भी थी, बहुत लोग को नहीं मालूम होगा, पहले दस हज़ार की भी नोट चलती थी, लेकिन वो बंद कर दी गई जब मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री थे। उस वक्त जब एक डीमोनेटाइज हुआ था वहाँ पे भारत में, जैसे अभी हुआ तो वैसे पहले भी हुआ था, तो उसमें दस हज़ार की नोट बंद कर दी गई थी, पाँच हज़ार की भी थी वो भी बंद कर दी गई थी। तो अब प्रेजेंट पूछे अगर, देखो दो बात क्वेश्चन आ सकता है, प्रेजेंट अगर पूछे तो दो हज़ार मैक्सिमम में बात सभी जानते हो, लेकिन इतिहास मतलब ऐसे पूछे तो दस हज़ार होती है, ध्यान देना। अब नेक्स्ट, एम आई सी आर में आर का क्या मतलब होता है? एम आई सी आर का फुल फॉर्म जिसको पता होगा वो कर लेगा इजीली। तो एम आई सी आर का फुल फॉर्म क्या होता है? मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन। तो रिकॉग्निशन ही होता है, आपको पता होना चाहिए, गलती मत करना। कभी कभी रीडर लोग बोलते हैं, रीडर नहीं, रिकॉग्निशन पे आपको फोकस करना है, यही सही इसका आंसर होता है, ठीक है, ध्यान देना। अब नेक्स्ट, सीपीयू को और किस नाम से जानते हैं? सीपीयू को फुल फॉर्म पूछे तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। ऐसा तो सिंपल है, अब तो कर ही लोगे, मान लो सीपीयू का फुल फॉर्म पूछ लिए तो आता है वैसे एग्जाम में, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तो इसको क्या बोलते हैं? इसको बोल देते हैं माइक्रो प्रोसेसर, ठीक है, ये वाला माइक्रो प्रोसेसर भी बोलते हैं सीपीयू को, दूसरा नाम है। नेक्स्ट, डेटा परिवर्तन या कोड अनुवाद किस लेयर का पर मतलब प्रयोग करता है, किस लेयर पर काम करता है? डेटा परिवर्तन मतलब कुल मिला के ट्रांसलेशन। तो ट्रांसलेशन जो होता है किस लेयर पर कार्य करता है? इसी में अगर दिमाग लगाओगे आप, दिमाग क्या लगाना है, टोटल सात लेयर होते हैं, ये आप सबको पता है। तो अनुवाद की बात करें जब भी तो प्रेजेंटेशन लेयर पर कार्य करता है। देखो ध्यान से, तो प्रेजेंटेशन का मतलब क्या होता है? जो प्रेजेंट करता है, हमारे सामने जो दिखता है वही होता है प्रेजेंटेशन। तो प्रेजेंटेशन मतलब क्या होता है कि सभा जैसे जिस आप जब देख रहे हो कोई चीज़, मतलब है कि वो अनुवाद वगैरह सब करके बढ़िया से आपको दिखा रहा है वो, है ना, तो वही प्रेजेंटेशन लेयर में होगा, ध्यान रखना। नेक्स्ट, स्टार्ट मेनू को ओपन करने के लिए कौन से शॉर्टकट की यूज़ कर लेते हैं? तो इसका आंसर क्या होगा? वैसे एक मैंने ट्रिक भी बताया है आपको, वैसे जो खूब पढ़ लेगा उसके लिए ट्रिक ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन फिर भी कुछ क्वेश्चन दस बारह क्वेश्चन सबके लिए होता है, ऐसा जो ना आता हो, या बहुत कुछ लोग को चालीस आया साठ नहीं आया, ऐसा भी हो जाता है बहुत लोग। तो इसके लिए मैंने एक ट्रिक बताया था वैसे, इसका तो आंसर ए बी एन दोनों होगा। Control plus E S C जो की होता है उसको प्रेस करना है और विंडो को भी प्रेस करोगे, दोनों से स्टार्ट मेनू ही आपका ओपन होगा, ठीक है, इसका आंसर यही हो जाएगा। अब नेक्स्ट, वेब फाइल का कौन सा डिफ़ॉल्ट एक्सटेंशन होता है? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है ये। अभी देखो जैसे जैसे टाइम बीतेगा वैसे वैसे मैं क्वेश्चन बढ़ाता जाऊंगा, लाता जाऊंगा, लाता जाऊंगा। मास्टर क्लास जब एकदम नज़दीक आएगा एग्जाम तो कई दो चार मास्टर क्लास बना दूंगा अच्छे से एकदम, तो आपका बहुत फ़ायदा होगा। पूरा मास्टर क्लास पहले वाला देख ही लेना है आपको, ज़रूरी बहुत है।
तो इसका आंसर वैसे एच टी एम एल और एच टी एम तीनों दोनों होता है, ठीक है, ध्यान रखना। देखो एल वाला जैसे हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज होता है इसका, तो कभी-कभी क्या होता है कि ये वाला एच टी एम भी होता है, लैंग्वेज ना हट के सिर्फ एच टी एम, ये भी सही होता है, दोनों होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट, मैक एड्रेस कितने बिट का होता है? मैक एड्रेस मतलब क्या होता है पहले ये समझने की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। पहले मैक का फुल फॉर्म media access control, ठीक है। अब इस ये जितने भी कंप्यूटर होता है, जितने भी कंप्यूटर सबके मैक एड्रेस मतलब होता है फिजिकल एड्रेस। कंप्यूटर के जो फिजिकल एड्रेस होता है उसको बोलते हैं मैक एड्रेस, समझ रहे हो बात? तो उसको बोलते हैं मैक एड्रेस। और मैक एड्रेस जो होता है 48 बिट्स का होता है। अब देखो बिट्स है, अगर बाइट पूछ ले तो एक, एक बाइट में कितनी बिट होता है? 8, तो आठ छंग अड़तालीस मतलब छः बाइट हुआ, है ना। तो ध्यान देना, मान लो पूछ लिया, वैसे बिट्स में ही पूछते हैं ज़्यादातर। निबल में क्या होता है, एक निबल में 4 बिट्स होता है। तो जो भी पूछे आप कैलकुलेशन कर सकते हो, ठीक है, तो ध्यान से करना। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस डिवाइस द्वारा कंप्यूटर नेटवर्क में डेटा पैकेट भेजे जाते हैं? एग्जाम में आपको जितने क्वेश्चन मिलेंगे सब ऐसा लगेगा कि आप मेरे से कहीं कभी न कभी पढ़े हो, भले आप कर ना पाओ, वो आपकी मिस्टेक है, समझ रहे हो बात? सब लगेगा ऐसा, बस समझ नहीं आएगा, जैसे कुछ क्वेश्चन समझ नहीं आएगा, उल्टा घुमा के पूछेंगे ना, वो लोग भी तो एग्जामिनर होते हैं। तो निम्न किस डिवाइस द्वारा कंप्यूटर नेटवर्क डेटा पैकेट भेजते हैं बताइए। तो जो राउटर होता है उसके द्वारा हम डेटा, राउटर के पैकेट द्वारा डेटा आता है, तो ध्यान देना, तो यही होता है इसका आंसर। अब नेक्स्ट, डॉट नेट किस प्रकार का डोमेन नेम होता है? बहुत सिंपल सी बात है ये, ये होता है नेटवर्क के लिए। कई सारा पूछते हैं वैसे, ये डॉट नेट हो गया, डॉट कॉम किसके लिए होता है? डॉट कॉम कॉमर्शियल के लिए होता है, कॉमर्शियल, और संगठन के लिए डॉट ओ आर जी होता है, ठीक है। तो ऐसे होता है, बहुत सारा होता है। अपने इंडिया के लिए क्या है, डॉट इन, कंट्री कोड है इंडिया का डॉट इन, ऐसे ही। अब नेक्स्ट, वॉकी टाकी जो होता है किस प्रकार का कम्युनिकेशन डिवाइस है ये? हाफ डुप्लेक्स होता है, फुल डुप्लेक्स, सिंप्लेक्स। इससे संबंधित भी कई सारे क्वेश्चन पूछ लेते हैं। हाफ डुप्लेक्स क्या होता है? बोल रहा है सीधा सीधा हाफ डुप्लेक्स मतलब क्या होता है कि दोनों तरफ से बात होगा, मतलब ये होता है नेटवर्क का बात, जो कम्युनिकेशन लिखा हुआ है यहाँ पे, कम्युनिकेशन मतलब जहाँ पे बात होती है हमारी, मतलब पहले एक तरफ से बात होगा, फिर कुछ देर रुक के दूसरी तरफ से, जैसे ईमेल होता है, वैसे वॉकी टाकी भी हाफ डुप्लेक्स में ही आ जाता है। बात तो दोनों तरफ से होता है दोस्तों इससे, लेकिन रुक रुक के होता है, एक बार में एक ही लोग कर सकते हैं। फुल डुप्लेक्स में मोबाइल फ़ोन आ जाता है अपना, दोनों तरफ से बोलो तो दोनों तरफ से सुनाई देता है कि नहीं देता, एक साथ में ही, तो मोबाइल फ़ोन फुल डुप्लेक्स में आता है। और सिंप्लेक्स में क्या होता है, जैसे टीवी, टेलीविज़न, तो उसमें क्या होता है, टेलीविज़न में सिर्फ आप देख सकते हो, बाकी कुछ भी नहीं कर सकते। तो ऐसा है, ध्यान से समझ ले जो मैंने बोला, इंपॉर्टेंट है ये। अब नेक्स्ट, ब्लू जेन जो होता है कंप्यूटर, किसने निर्माण किया था इसका? आईबीएम ने, माइक्रोसॉफ्ट ने, एप्पल ने, अर्पा ने। तो इसका निर्माण किसने किया? आईबीएम ने किया। आईबीएम का full form international business machine एक कंपनी है। माइक्रोसॉफ्ट भी सभी जानते हो कंपनी, विंडोज़ वगैरह माइक्रोसॉफ्ट ही लॉन्च करती है। एप्पल तो सभी जानते हो बहुत पॉपुलर, आईफोन, आई मैक जितने होते हैं सभी ये लॉन्च करती है। अरपा ने इंटरनेट का निर्माण किया था स्टार्टिंग में, तो उसका नाम अर्पा नेट इसीलिए पड़ा। स्टार्टिंग में अरपा ने ही एडवांस्ड रिसर्च प्रोजेक्ट एजेंसी इसका नाम है। यह एक डिफेंस एजेंसी है, किसकी? अमेरिका की, जिसके लिए नेट का निर्माण किया गया, इसने ही किया था, इसलिए पहले इसका नाम अर्पा नेट ही था। इतनी बातें आपको ध्यान रखना है। अब नेक्स्ट, रेड हैट किसका उदाहरण है? ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, कंप्यूटर है, सुपर कंप्यूटर है या फिर नेटवर्क है। अब इसमें देखो, जैसे एक मैंने आपको हैकिंग वाला वीडियो आपने देखा नहीं देखा, ज़रूर देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट वो भी है इसमें। लेकिन ऑप्शन में हैकिंग के कुछ लिखा ही नहीं है, एक सॉफ्टवेयर के बारे में पूछ रहा है, मतलब चार ऑप्शन दिए इसके बारे में पूछ रहा है बस। एक होता है रेड हैट हैकर्स, होते हैं ना रेड हैट हैकर्स, वो अलग होता है। रेड हैट हैकर्स कौन? जब बहुत सबसे खतरनाक हैकर्स होते हैं उनको बोलते हैं रेड हैट हैकर्स। तो इसका आंसर वैसे होगा open source software. Red Hat एक तरह का ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर भी है, हैकर की बात नहीं कर रहा है ये, एक तरह का ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है ये, अमेरिकन कंपनी है, वो ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर प्रोवाइड करती है। ध्यान समझो, रेड हैट एक अमेरिकन कंपनी है जो ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर प्रोवाइड करती है और ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, ध्यान देना ये बात। बाकी एक रेड हैट हैकर्स होता है जो सबसे खतरनाक हैकर्स होते हैं, उनको रेड हैट हैकर्स ही बोलते हैं। नेक्स्ट, किस अकाउंट में सबसे ज़्यादा ब्याज मिलता है? Saving, fix, current, recurring. Saving क्या होता है जो हम लोग जनरली यूज़ करते हैं। फिक्स क्या होता है जो जमा कर दो अपना, कुछ दिन बाद लेना, ऐसा होता है। करंट अकाउंट जो होता है जो बिजनेस वगैरह में यूज़ होता है ये, जिसमें ब्याज व्याज नहीं मिलता करंट अकाउंट में, ये भी आपको पता होना चाहिए। रिकरिंग अकाउंट क्या होता है, जैसे आरडी बोलते हैं ना, आरडी, हर महीने कुछ रुपया जमा करते हैं या हर हफ्ते या छः महीने बाद, ऐसा होता है ना, उसको बोलते हैं रिकरिंग अकाउंट। सबसे ज़्यादा ब्याज मिलता है फिक्स में। फिक्स, इसको मियादी जमा भी बोलते हैं हिंदी में, ध्यान देना, मतलब वहाँ पर पढ़ लेना दोनों ही, मियादी जमा हिंदी में लिखेंगे और फिक्स डिपॉजिट इंग्लिश में लिखेंगे, तो दोनों मतलब समझ के चलना, मियादी जमा भी बोलते हैं उसको। नेक्स्ट, चार्ल्स बेबेज द्वारा बनाया गया कंप्यूटर कौन सा था? चार्ल्स बेबेज ने क्या बनाया था? तो चार्ल्स बेबेज ने एनालिटिकल इंजन बनाया था। दो इंजन बनाया था उन्होंने, एक डिफरेंस इंजन नाम था, एक एनालिटिकल इंजन बनाया था उन्होंने।
निर्माण कर दिया था, अब उसको बाद में डेवलप किया गया और आगे बढ़ाया गया, ये सब अलग बात है। और अबेकस जो पूछते हैं, सबसे पहला कंप्यूटर माना जाता है दुनिया का, एक कंप्यूटर नहीं बल्कि ये क्या था, एक कैलकुलेटर था। वो भी कैलकुलेटर कौन सा, वैसा जो ऐसा मतलब एक अलग सा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस नहीं था वो, बस इतना समझ लो, एकदम सिंपल डिवाइस था, कैलकुलेशन के लिए यूज़ किया जाता था। तो इतनी बातें आपको पता होना चाहिए। अब नेक्स्ट, लिनक्स और यूनिक्स दोनों एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, ट्रू है कि फॉल्स? ट्रू एंड फॉल्स का बहुत क्वेश्चन आने लगे एग्जाम में, बहुत पहले कम आते थे, पहले तो बहुत आते थे, मतलब बीच में फिर कम किया, फिर अब बढ़ा दिए। तो एक लोग मुझसे बता रहे थे उनके एग्जाम में 85 क्वेश्चन ट्रू एंड फॉल्स का आया था, 15 आया था ऑब्जेक्टिव। सोच लो आप, सब में ऐसा नहीं होगा, मतलब मैं बस ऐसे बता रहा हूँ, एक ही लोग ऐसा बोले थे, बाकी तो कोई कह रहा था 70 आया था, कोई कह रहा था 80 आया था, कोई कह रहा था 50 आया था, कोई कोई कहता था 30 आया था, ऐसा वही होता है। तो अलग अलग होते हैं सब में, कुछ ज़रूरी नहीं है कि एक ही आएगा, ये फॉल्स हो जाएगा वैसे। अब फॉल्स क्यों होगा, क्योंकि लिनक्स जो होता है वो तो ओपन सोर्स है, लिनक्स ओपन सोर्स है, लेकिन यूनिक्स नहीं होता है। दोनों अलग अलग ध्यान से हो, यूनिक्स ओपन सोर्स नहीं होता है और लिनक्स होता है। अलग अलग भी क्वेश्चन आएंगे एग्जाम में। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से पहला सुपर कंप्यूटर कौन सा माना जाता है? First super computer in the world, पूरी दुनिया का पहला सुपर कंप्यूटर कौन सा है? अगर ये ऑप्शन में ऐसे जैसे मैं दिया हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, तो इसका आंसर होगा C D C six hundred, sixty six hundred. सबसे पहले यही आया कंप्यूटर, सुपर कंप्यूटर, उसके बाद आया क्रे, क्रे सुपर कंप्यूटर उसके बाद आया। एक तो सैमुअल क्रे, उन्होंने ही इसको भी बनाया था, उन्होंने ही इसको भी बनाया था, लेकिन कभी-कभी ऑप्शन में ये वाला नहीं देते, डी नंबर वाला, तो ये दे देते हैं। तो क्रे तो आप सभी पॉपुलर है बहुत, क्रे हर जगह क्रे ही मिलेगा आपको ज़्यादातर, लेकिन सच तो ये है कि C D C six hundred first computer था, सुपर कंप्यूटर। सेकंड पे आया था क्रे सुपर कंप्यूटर, और भारत का पहला सुपर कंप्यूटर परम। इतनी बातें आपको ध्यान रखना है। अब नेक्स्ट, LibreOfficeCalc में अल्फ़ाबेट राइट और संख्याएं लेफ्ट अलाइनमेंट होता है, ट्रू है कि फॉल्स? इसके लिए आपको एक बार दिखा देता हूँ क्या पूछ रही है। जैसे ये है, ये कैल्क है, तो इसमें क्या है, मैंने पहले अल्फ़ाबेट और नंबर की बात कर रहा है, इसमें लिखा अल्फ़ाबेट, अल्फ़ाबेट तो लेफ्ट हो गया, नंबर लिखा मैंने सिक्स, सिक्स राइट हो गया। देखो नंबर राइट हो रहा है और अल्फ़ाबेट लेफ्ट हो रहा है, मतलब नंबर राइट अल्फ़ाबेट लेफ्ट। इसमें क्या पूछ रहा है, अल्फ़ाबेट राइट और संख्याएं लेफ्ट, मतलब गलत बोल रहा है पहले ही, समझ रहे हो बात, अल्फ़ाबेट लेफ्ट होगा और संख्याएं राइट होंगी, ठीक है, ध्यान देना। उल्टा करके क्वेश्चन पूछेंगे तो ट्रू आएगा, मतलब ऐसे, नहीं तो फॉल्स होगा। देख समझदार हो ही आप इतना। अब next, LibreOffice Calc by default एक ऑटो कैलकुलेटर फीचर उपलब्ध कराता है जो कि एक चयनित सीमा परिसर में मानों को प्रदर्शित करता है। बात सही है गलत?
बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है ये, तो ट्रू हो जाएगा क्योंकि सब जानते हो कैल्क में बहुत सारे फार्मूले ऐसे होते हैं जो आप चाहो तो फटाक से उसमें बस वैल्यू आपको डालना, सब कैलकुलेट कर देगा, है ना। तो ये ट्रू हो जाएगा। अब नेक्स्ट, आईएसओ का पूर्ण रूप क्या होता है? आईएसओ, अब आईएसओ क्या होता है ये समझने वाली बात है। आप देखते हो ना कभी कभी कम, मतलब कहीं जाओ किसी बहुत बड़े इंस्टीट्यूट में आप जाओगे, क्या बोलेंगे, अरे मेरा तो आईएसओ ज़्यादा सर्टिफाइड है। कंपनी भी बोलती है मेरा तो आईएसओ द्वारा सर्टिफाइड है, है ना। इसे सुनते हो कि नहीं सुनते हो? बहुत ज़्यादा सुनने में आता ही है। तो इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन। ये वाला यह एक नॉन गवर्नमेंट संगठन है, दुनिया का है। अब इंटरनेशनल लिखा है इसमें, मतलब अंतर्राष्ट्रीय है ये। तो ये बिजनेस की दुनिया में जितनी भी कंपनीज उसको ये सर्टिफाइड करता है, हाँ ये अच्छा है नहीं, इसीलिए तो होता है ये। अब नेक्स्ट, ओएसआई जो मॉडल होता है उसमें कितनी लेयर होती हैं? वैसे अभी मैंने बताया ओएसआई का फुल फॉर्म भी पूछते हैं एग्जाम में, तो open system interconnection model, model तो होता ही है। तो ओएसआई मतलब ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन होता है ये। टोटल सात लेयर होते हैं इसमें। कितने? सात लेयर। एक मॉडल होता है जो इन आईपी टीसीपी आईपी होता है ना, आईपी टीसीपी या टीसीपी आईपी जो भी बोलो उसको, उसे टीसीपी आईपी बोलते हैं। तो उसमें चार लेयर होता है, चार लेयर टीसीपी आईपी में, इसमें सात लेयर, ठीक है। एक वीडियो मैंने बनाया वैसे ओएसआई वाला, तो उसको भी देख लेना, सब उसी में मिलेगा, ट्रिपल सी फुल कोर्स वाले में। अब नेक्स्ट, रो और कॉलम को जोड़ने पर क्या बनता है? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है ये, लेकिन बहुत पूछते हैं ये रो और कॉलम। जैसे ये होता जो कैल्क में ये क्या है, देखो ये तो ये रो हो गया, ये कॉलम हो गया, जो मतलब रो कॉलम हो, ये कॉलम दिख रहा है आपके सामने और ये रो दिख रहा है। तो रो और कॉलम मिलके क्या है, ये सेल है, सब सेल है ना, ये सब एक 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 क्या है, सेल है। तो क्या बनता है, सेल बनता है। सिंपल सी बात है, इसमें सोचना नहीं ज़्यादा कुछ, ठीक है। अब नेक्स्ट, I P B six address कितनी बिट होती है? I P B four और I P B six दो होते हैं, दोनों पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो इसमें मैं दोनों आपको बता दूंगा। अगर I P B four पूछे, अभी मैंने आपको बताया कि I P B four thirty two bit का होता है और I P B six one twenty eight bit का होता है। इसका मतलब internet protocol version six, version four ऐसा, ठीक है। अब नेक्स्ट, टर्मिनेटर किस टोपोलॉजी में उपयोग होता है? टर्मिनेटर बहुत सिंपल सा है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका आंसर क्या होगा? बस टोपोलॉजी में टर्मिनेटर यूज होता है। टोपोलॉजी का वीडियो मैंने वैसे बनाया है, वैसे बताया ना फुल कोर्स वाले में सब मिलेगा, जो लोग देखते होंगे तो इजीली उनके लिए ईजी, सब कुछ ईजी हो जाएगा। तो उसमें दोनों तरफ एक टर्मिनेटर लगा होता है, इधर एक इधर, उसी से सारा जुड़ा हुआ होता है। फिर बस दोस्तों थर्टी क्वेश्चन कंप्लीट यही था आज का आखिरी क्वेश्चन। अब आते हैं, आपको दो क्वेश्चन दे देता हूँ और कल का आंसर बताता हूँ। उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर वीडियो पसंद आए सब लोग लाइक करना, तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, ठीक है। आप लोग टेंशन नहीं, लाइक किया करो बस। और जो लोग नए हो चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करना।
और एक मेरा दूसरा वाला चैनल भी जिस पर मैं कहानियाँ सुनाता हूँ, मोटिवेशनल स्टोरीज़, तो उसको भी सब्सक्राइब कर लेना जिसको कहानियाँ सुनना पसंद हो। फिर आते हैं क्वेश्चन पे। तो कल मैंने क्वेश्चन पूछा था कि सेकंड नेम ऑफ ट्विटर, तो मेरा मतलब ये था कि अनदर नेम या फिर सेकंड दूसरा नाम क्या है ट्विटर का। तो ट्विटर को माइक्रो ब्लॉगिंग के नाम से भी जानते हैं। क्वेश्चन एग्जाम में बहुत पूछते हैं ये कि ट्विटर को किस नाम से जानते हैं, तो माइक्रो ब्लॉगिंग के नाम से भी जानते हैं। और अगर ये पूछे, बहुत लोग आंसर ट्विटर और स्टेटस दे रहे थे, गलत नहीं है आपका, लेकिन थोड़ा सा ध्यान से देना। ओल्ड नेम, ओल्ड नेम मतलब सबसे पहले ट्विटर का नाम था स्टेटस, उसके बाद बदल के हो गया ट्विटर और प्रेजेंट टाइम में हो गया ट्विटर ये वाला। तो इस तरह से ये बातें आपको ध्यान में रखनी, एग्जाम में पूछे जाते हैं सारे। और पूछा था pre installed web browser in Window ten, मतलब विंडो टेन जब आप इंस्टॉल करोगे उसके साथ साथ ऑलरेडी कौन सा जो ब्राउजर इंस्टॉल्ड हो जाता है वो है एज, माइक्रोसॉफ्ट एज के नाम से जाना जाता है। ये लिखा है, ये माइक्रोसॉफ्ट एज जिसको बोलते हैं, क्योंकि ये माइक्रोसॉफ्ट का ही प्रोडक्ट है विंडो टेन भी। आज का क्वेश्चन है default zoom percentage in Writer और first super computer of India. तो ये दोनों क्वेश्चन का आंसर देना बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोनों। नाम मैंने नहीं लिया उसके लिए सॉरी। पहली बात तो आंसर भी कुछ लोगों ने मतलब सब कुछ लोगों ने एक सही दिया, कुछ ने दूसरा सही नहीं दिया। और नेक्स्ट डे मैं नाम जरूर लूँगा, नाम से वैसे कुछ होता नहीं है, आपको मेन क्या है रिजल्ट अच्छा आना चाहिए, पास होना चाहिए, ज़्यादा ज़रूरी ये है, मैं ये समझता हूँ। लेकिन कल मैं नाम जरूर लूँगा जो लोग सही आंसर दोगे, सबका तो नहीं लेकिन कुछ लोग का जरूर लूँगा जो लकी होंगे। फिर बस दोस्तों इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।